नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak, मैं हूं रजत देवगन। शुक्रवार को जब ट्रेडिंग करने लौटे एक दिन की छुट्टी के बाद तो ट्रेडर्स थोड़ा कंफ्यूज थे कि किस तरीके से मार्केट्स बिहेव करेंगे। गिफ्ट Nifty बता रहा था कि जबरदस्त बिकवाली देखने को मिलेगी शुरुआती सत्र में। वैसे शुरुआत ठीक थी, उतनी बुरी नहीं थी जितना अमेरिकन संकेत या फिर जो हम एशिया बाजारों से संकेत ले रहे थे उससे समझ रहे थे कि मार्केट बहुत ज्यादा नेगेटिव खुलेगा, वैसा नहीं हुआ। 22,677 के लेवल पे ओपन हुए, लेकिन उसके बाद ना संभलने में मुश्किल हो रही थी। एक बार पुल बैक आया तो 22,726 ये आज के दिन का हाई है। उसके बाद फिर नर्वस हो गए और ऊपरी स्तरों पर दबाव बनता चला गया। फिर आई खरीदारी, बाईस तक पहुंचे थे, लेकिन आज मूड नहीं था खरीदने का ट्रेडर्स का, ऐसा लगा क्योंकि 12 बजे के बाद जो भयंकर तरीके से टूटे हैं आज वन वे ट्रैक पे, 12 बजे के बाद बहुत स्ट्रॉन्ग बिकवाली इंडियन मार्केट्स पे आ गई। आज के दिन का लो लग गया 22,503, क्लोजिंग आई है 22,519, वीकली लो के आसपास जाके बंद कर डाला। 234 अंक खो दिया Nifty ने आज close to close. Nifty bank 422 अंकों की गिरावट के साथ अड़तालीस हजार पांच सौ चौंसठ के लेवल पे बंद हुआ है और Sensex सात सौ तिरानवे अंकों की गिरावट के साथ चौहत्तर हजार दो सौ चौवालीस के लेवल पे बंद हुआ। तो डैमेज दिख रहा था स्क्रीन पे, जो गिर रहे थे वो थे H D F C bank, Infosys, L and T, Reliance, I T C मिलकर दबाव डाल रहे थे। सबसे ज्यादा दबाव तो इन्फोसिस और H D F C bank डाल रहे थे। पांच ही तो स्टॉक चढ़े हैं Nifty के आज, उसमें भी TCS, Tata Motors, Bajaj Auto, Divi's Labs, Nestle यही कंट्रीब्यूट कर रहे थे और यही है Nifty के टॉप गेनर्स, जिसमें डिविस लैब्स और बजाज ऑटो पौने एक परसेंट के आसपास चढ़ गए। टाटा मोटर्स, टीसीएस, नेस्ले, यहां पर कुछ एक्शन देखने को मिला और टीसीएस के नतीजे आए हैं बाजार बंद होने के बाद, इंपैक्ट पड़ेगा सोमवार को। Nifty लूजर्स में सन फार्मा स्टॉक साढ़े तीन परसेंट नीचे, मारुति सवा तीन परसेंट नीचे, पावर ग्रिड, टाइटन, ओएनजीसी, कुल मिलाकर ऐसे 45 स्टॉक्स हैं जो आज लाल निशान में Nifty के बंद हुए हैं, लेकिन ऊपर के पांच हैं ये, और बहुत ही जबरदस्त बिकवाली देखने को मिली थी। एफएनओ गेनर्स में एक्साइड और ये जाते जाते बहुत तेज हो गया स्टॉक, पौने चार परसेंट चढ़ गया। आईआरसीटीसी दिन भर तेज रहा, सवा तीन परसेंट ऊपर। वेदांता तो खैर आउटशाइन ही कर रहा पिछले कुछ दिनों में और आज भी तीन परसेंट ऊपर रहा। Crompton Greaves Consumer, Lal Path Labs, यहां पर तेजी देखने को मिली, लेकिन गिरने वालों की सूची ज्यादा है और उसमें पेज इंडस्ट्रीज चार परसेंट ज्यादा टूटा, सन फार्मा चार परसेंट टूटा, लॉरस लैब्स, मारुति सुजुकी तीन परसेंट से चार परसेंट टूट गए, जायडस लाइफ सवा तीन परसेंट टूट गया। मिड कैप गेनर्स में न्यूलैंड लैब्स का नंबर आ गया, पौने आठ परसेंट ऊपर, आयन एक्सचेंज साढ़े सात परसेंट चढ़ा, हिंद जिंक गजब का एक्शन था, साढ़े सात परसेंट चढ़ गया, आर्चिन केमिकल्स छह परसेंट चढ़ा, क्वेस्ट कॉर्प छह परसेंट ऊपर, रेपको होम, आईएसजीईसी सवा पांच परसेंट से पौने छह परसेंट चढ़े हैं, केईआई इंडस्ट्रीज पांच परसेंट चढ़ गया, महिंद्रा लाइफ स्पेस और सोना कॉमस्टार सवा चार परसेंट से पांच परसेंट ऊपर बंद हुए। लेकिन लूजर्स भी है और एक तो बिल्कुल ही डैमेज है पिछले कुछ दिनों से, वो है रिलायंस इंफ्रा में। आज भी ये स्टॉक तेरह परसेंट टूटा है, किर्लोस्कर ब्रदर्स छह परसेंट से ज्यादा टूटा, ला ओपाला छह परसेंट नीचे, पॉलिसी बाजार पांच परसेंट नीचे, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट पांच परसेंट नीचे, वेसुवियस, पैसा लो, सुबेक्स, PPL pharma, mid cap stocks की धुलाई हो गई आज। सेक्टर स्पेसिफिक पीएसयू बैंक्स और प्राइवेट बैंक्स, क्योंकि इंटरेस्ट सेंसिटिव स्पेस जो है बहुत फोकस में था और आज पीएसयू बैंक्स पे दबाव, IOB, Bank of Maharashtra, PSB, Central Bank, SBI, UCO Bank, PNB, कहीं छुपने की जगह नहीं थी, सब पे दबाव था। प्राइवेट बैंक्स में City Union Bank, Federal Bank, Axis Bank, ये दबाव में थे, सवा एक परसेंट से दो परसेंट टूट गए। एचडीएफसी बैंक आज Nifty पे बहुत दबाव डाल रहा था, कोटक बैंक, आईसीआईसीआई बैंक में दबाव था। रियल एस्टेट स्पेस में जो बिकवाली आई उसमें प्रेस्टीज चार परसेंट नीचे, सनटेक, शोभा पौने तीन परसेंट नीचे, लोधा, ओबरो रियल्टी डेढ़ परसेंट से सवा दो परसेंट टूट गए। ऑयल एंड गैस स्पेस में जीएसपीएल तीन परसेंट नीचे, आईजीएल, ऑयल इंडिया, ओएनजीसी सवा दो परसेंट, पौने तीन परसेंट के आसपास टूटते हुए नजर आए। एचपीसीएल, आईओसी, एमजीएल जैसे स्टॉक्स पे दबाव था और आज रिलायंस इंडस्ट्रीज भी पौने एक परसेंट नीचे रहा। हेल्थ केयर में कहीं खुशी कहीं गम, लेकिन जो टूटे हैं वो है सन फार्मा साढ़े तीन परसेंट नीचे, लॉरस लैब साढ़े तीन परसेंट नीचे, जाइडस लाइफ, एबॉट, एल्केम, सिप्ला, ये सब स्टॉक्स पे दबाव था, लेकिन चढ़े भी हैं, जिसमें लाल पाथ लैब्स ढाई परसेंट ऊपर, सिंजीन, मेट्रोपोलिस, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जहां पर तेजी देखने को मिली। ल्यूपिन और डिविस लैब्स में भी आज के सत्र में एक्शन तेजी की ओर था। एफएमसीजी में जो दबाव में थे वो थे बलरामपुर चीनी पौने तीन परसेंट नीचे, वरुण बेवरेजेस सवा दो परसेंट नीचे रहा, गोदरेज कंज्यूमर, मैकडॉवल और आईटीसी, ब्रिटानिया, एचयूएल, इन स्टॉक्स पे आज के सत्र में दबाव देखने को मिला। ऑटोज में मारुति सुजुकी आज तीन परसेंट से ज्यादा सरेंडर कर गया। इसके अलावा TVS motor, Hero MotoCorp, Apollo tyres यहां पर दबाव था, लेकिन जो चढ़े हैं उसमें एक्साइड पौने चार परसेंट ऊपर, मदरसन सवा एक परसेंट ऊपर, बजाज ऑटो और टाटा मोटर्स में तेजी देखने को मिली। भारती हेक्साकॉम की ऐसी मार्केट में बहुत ही जबरदस्त लिस्टिंग हो गई, अच्छी लिस्टिंग, और यहां पर पांच सौ सत्तर रुपए का इशू प्राइस था, उसके मुकाबले सात सौ पचपन रुपए पे ओपन हो गया बत्तीस पॉइंट चार परसेंट प्रीमियम के साथ। क्लोजिंग आई है आठ सौ चौदह रुपए की, यानी कि लगभग तैंतालीस परसेंट का रिटर्न लिस्टिंग डे वाले दिन भारती हेक्साकॉम के निवेशकों को मिला है। तो बहुत ही अच्छी लिस्टिंग कही जाएगी ऐसे मूड माहौल में। अब आगे क्या होगा, देखिए बाजार बंद होने के बाद कुछ आंकड़े आए हैं, मैक्रो नंबर्स और माइक्रो नंबर्स, जिसका इंपैक्ट डेफिनेटली देखने को मिलेगा। पहले महंगाई और आईपी के आंकड़े। भारत में मार्च में सीपीआई महंगाई 5.09 परसेंट से घटकर 4.85 परसेंट रही है, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 4.9 परसेंट, तो ये ठीक आंकड़ा आया। फरवरी में भारत में आईपी की जो ग्रोथ रही है वो भी जबरदस्त रही है, 3.8 परसेंट से बढ़कर 5.7 परसेंट, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 6 परसेंट, तो ये आंकड़ा भी ठीक आ गया, इसका इंपैक्ट पड़ेगा। दूसरा, टीसीएस के नतीजे ऑपरेशनल फ्रंट पे अच्छे हैं और टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू भी बहुत अच्छी है, मार्जिन्स भी प्रोटेक्ट कर रखे हैं, 26 परसेंट के मार्जिन्स टीसीएस ने दिए हैं क्वार्टर फोर में, तो वो नतीजे ठीक समझाएंगे क्योंकि ब्रोकिंग हाउसेस उतने बुलिश नहीं है आईटी सेक्टर को लेकर। अब इनलाइन नतीजे रह जाए या फिर स्लाइटली बेटर आ गए तो फिर आईटी सेक्टर से जुड़े जो स्टॉक्स है ना वो कहीं ना कहीं लाइमलाइट में रह सकते हैं। तो सोमवार के सत्र में जो फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगी, जो ट्रैक होगा सेक्टर, वो रहेगा आईटी। इन स्टॉक्स पे देखना होगा क्या एक्शन रहेगा। अगले हफ्ते वैसे इन्फोसिस और विप्रो के भी नतीजे हैं और एचडीएफसी बैंक के नतीजे हैं और एचडीएफसी लाइफ, बजाज ऑटो, ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो नतीजे पेश करेंगे। Nifty ने इस हफ्ते के सबसे निचले स्तर पर क्लोजिंग दी है। ये एक प्रॉब्लम एरिया बन गया मार्केट का आज। उम्मीद नहीं थी कि हम 22,550 के लेवल को तोड़ेंगे, उसके नीचे जाके क्लोजिंग दे दी, लेकिन कभी-कभी ओवरसोल्ड हो जाते हैं। रिजल्ट सीजन की शुरुआत हुई है तो अभी बाजार एक रेंज में कामकाज करेगा, कोई बहुत बड़ी गिरावट या फिर कोई बहुत बड़ी तेजी की संभावना नहीं बनेगी।
अभी जहां पर बंद हुए हैं बाईस हज़ार पाँच सौ के करीब, वहां पर तो सपोर्ट है एक, उसके बाद फिर बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास सपोर्ट आएगा और ऊपर ऐसा लग रहा है कि बाईस छह सौ पचास और बाईस सात सौ के जोन्स को निकालने में अब कुछ चैलेंज ज्यादा बन जाएगा। आज भी अटेम्प्ट कर रहे थे हम बाईस सात सौ के लेवल को निकालने का, लेकिन हो नहीं पा रहा था ढंग से। तो ये बाईस सात सौ के आसपास एक रेजिस्टेंस लेवल्स बन सकते हैं। अगला हफ्ता छोटा कारोबारी हफ्ता होगा, रामनवमी है, तो सत्रह अप्रैल बुधवार को भारतीय बाजार बंद रहेंगे। लेकिन बाजार पे जो मेजर इंपैक्ट पड़ेगा वो रिजल्ट्स का ही पड़ेगा और आप देखोगे बाजार एक दायरे में कामकाज कर रहा है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट्स बहुत देखने को मिल सकती है। और सोमवार को जब हम ओपन होंगे तो सबसे पहले ट्रैक होगा टीसीएस और उसके बाद rest of the IT stocks.